हेलो दोस्तों, तो कैसे आप लोग। तो दोस्तों हमारे पास form GST PMT-09 आ गया है, जो कि electronic cash ledger में जो भी हमारे फंड है उनको एक हेड से दूसरे हेड में ट्रांसफ़र करने के लिए होता है। यानी कि आईजीएसटी का पैसा सीजी में या एसजीएसटी में या वाइसा वर्सा कह सकते हैं, या आप सेस का पैसा इन टैक्सेस में कर सकते हैं और टैक्सेस का पैसा सेस में, या अगर आपकी लेट फीस के अंदर कोई पैसा है तो आप टैक्सेस में यूटिलाइज कर सकते हैं। तो सबसे पहले सर्विसेज में जाएंगे, इसके बाद आप जाएंगे हमारे लेजर में, इसके बाद electronic credit, electronic cash ledger, ठीक है। तो हम लाइव करके देखने वाले हैं ये ट्रांसफ़र रियल टाइम होता है या नहीं है, ठीक है। हमारा बैलेंस हमने देख लिया सीजीएसटी में और एसजीएसटी में थर्टी थर्टी रुपीज़ है। तो यहाँ पर आपको दिखा रहा है electronic cash ledger, यहाँ पर आप अपना बैलेंस चेक कर सकते हैं कैश लेजर का। ये हमारा फॉर्म है फाइल करने के लिए, और ये हमारे पास ऑलरेडी अगर जो फॉर्म फाइल है उसका स्टेटस हम यहाँ पर देख सकते हैं। तो हम फाइल करेंगे GST PMT-09। तो ये हमारे पास फॉर्म आ गया है। अब ये देखिए, तो यहाँ पर सबसे पहले मेरे पास फॉर्म में है, एक बार हम फॉर्म को गो थ्रू कर लेते हैं। Cash ledger balance available for transfer, यानी कि ट्रांसफ़र के लिए मेरे पास कौन सा बैलेंस है। तो ये देखो, ट्रांसफ़र के लिए मेरे पास कैश लेजर में फीस के कॉलम में है तीस रुपये सेंट्रल वाले में, और स्टेट वाले में भी तीस रुपये हैं। अब हम इसको ट्रांसफ़र करेंगे आईजीएसटी के टैक्स में, ठीक है। किसी में भी कर सकते हैं आप, इंट्रा एडजस्टमेंट कैसे भी कर सकते हैं। तो अब ये देखिए, cash ledger balance preview of updated balance. Updated balance क्या है, एडजस्टमेंट करने के बाद ये अपडेट होता है, ठीक है। तो एडजस्टेड, अभी हमने कुछ अपडेट नहीं कराया तो एज it is हमारा आ रहा है, ठीक है। जैसे मैं कुछ चेंज करूंगा तो वो दिखाएगा कि अब ये बैलेंस आपका इधर आ जाएगा। अब नीचे जाते हैं ऐड रिकॉर्ड। ऐड रिकॉर्ड में क्या है, मुझे बताना पड़ेगा transfer amount from transfer amount to, यानी कि फ्रॉम मतलब कहाँ से ट्रांसफ़र करना है, टू मतलब कहाँ पर ट्रांसफ़र करना है। तो मैं मेजर हेड लेता हूँ मेरा सीजीएसटी का, और ये मैंने ले दिया मेरा माइनर हेड मेरा फीस में था, ये देखिए बैलेंस मेरा ठीक है। अब कहता है ट्रांसफ़र कहाँ पर करना है, मैं कहता हूँ मेरा मेजर हेड है आईजीएसटी में मुझे ट्रांसफ़र करना है, और ये आप मेरा टैक्स में कर दीजिए थर्टी रुपीज़, ठीक है। थर्टी मेरे पास अवेलेबल था। अब इसको मैं कर देता हूँ save. Are you sure the amount indicated as above is intended to be transferred? हाँ जी, हम ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, ठीक है। ये हमारा हो गया। अब हम इसमें एक और रिकॉर्ड ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, Amount transfer from CGST के फीस से आईजीएसटी के टैक्स में हमारा ट्रांसफ़र हो गया। अभी एक नया रिकॉर्ड ऐड करते हैं हम। हमारा एसजीएसटी में था, फीस में ही था थर्टी रुपीज़, ठीक है, और ये भी हम आईजीएसटी के टैक्स में ट्रांसफ़र करना चाह रहे हैं। तो यानी कि मेरे आईजीएसटी के टैक्स वाले अमाउंट में कितना हो जाना चाहिए, साठ रुपये। फिर से मैंने कंफर्म कर दिया। अभी देखो, अभी हम वापस आते हैं। वापस हमारे पास पहले हमारी पिक्चर ये थी फॉर्म फाइल करने से पहले कि मेरे फीस के कॉलम में था सेंट्रल में थर्टी और स्टेट में थर्टी, और पिक्चर क्या हो जाएगी मेरे पास, अपडेटेड बैलेंस क्या आ जाएगा ये फॉर्म फाइल करने के बाद, यहाँ पर आईजीएसटी में मेरे पास टैक्स के अमाउंट में आ गया, ठीक है। ये आप वाइसा वर्सा कैसे भी एडजस्ट कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको कहाँ से कहाँ पैसा ले जाना है। तो अब हम करते हैं proceed to file. Proceed to file के बाद ही मुझे फिर से मेरा अपडेटेड बैलेंस दिखा रहा है कि आपका अपडेटेड बैलेंस यहाँ पर पहुँच जाएगा, ठीक है। और ये मेरा इसने डिटेल भी बताया कि detail of amount to be transferred from one account head, कि मेरा सी जी एस टी फीस से एस जी एस टी फीस से आई जी एस टी में टैक्स वाले ही कॉलम में मेरा अमाउंट ट्रांसफ़र हो रहा है। तो मैं इसको वेरीफाई करूँगा और हम इसको साथ के साथ कर लेते हैं फाइल। फाइल करेंगे PMT-09 और इसको येस करेंगे। फाइल करेंगे हम विद ई वी सी और हम करते हैं प्रोसीड। अभी हमारे पास ओ टी पी आएगा हमारे रजिस्टर्ड नंबर पे, तो हम ओ टी पी डाल देंगे फटाफट से। मैं एक बार ओ टी पी चेक कर लेता हूँ। तो ओ टी पी आ गया हमारे पास, ओ टी पी को हमने डाला इसमें और ये हमने कर दिया वेरीफाई। तो ये मेरा सक्सेसफुली फाइल हो गया है। ये देखिए, अभी हम चेक करते हैं अपना बैलेंस फिर से। ये देखिए, ये बिल्कुल रियल टाइम है। electronic cash ledger के आईजीएसटी में मेरा साठ रुपये आ गया है, पहले वो मेरा फीस के कॉलम में था। तो ये था दोस्तों GST PMT-09 हमें कैसे फाइल करना उसके बारे में एक वीडियो ट्यूटोरियल। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.